कि यहां मेट्रो रेल से समंदित किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए रेल्वेल आई पेल पी चैनल को सबस्क्राइब कि दिये साथ में सेयर करना मत भूलिए हलो दोस्त एक चोटी सी एलेक्टिकल वीडियो है जिसने आपने एक्जाम में भी देखे होंगे बहुत सारे प्रसना आता है कॉमुटेटर का तो चलिए आज कॉमुटेटर देखते हैं कि कॉमुटेटर होता कैसे है तो अभी यह देख सकते हैं मेरे हाथ में यह DC सीलिंग फै आते हैं आपको सबसे पहली पार्ट देख सकते हैं यह कार्बन बुरूस इसे बोलते हैं कार्बन बुरूस दो पॉट्जेटिव और नेगेटिव टर्मिनल को टच करता है और यहां पे आप कॉमुटेटर की बात हो रही है थी तो देख सकते हैं मैं अभी ओबर वीव दिक आते हैं अब यहां देख सकते हैं मैं यह कवर को यहां से रिमूब कर दिया हूं यहां से तो कवर रिमूब होने के बाद देख सकते हैं वाइंडिंग बिल्कुल आपके सामने असपस्ट आ चुका है अब यहां वाइंडिंग में देख सकते हैं अब मैं इसको आपका भीव चेंज कर देता हूँ तो यह देख सकते हैं वाइंडिंग का आर्मर को पूर है और साथ में इसकी वाइंडिंग है एक दूसरे से टर्च की हुए थे लेकिन यहां बात थी कॉमुटेटर की क्या होता है और कर से काम करता है तो देखिए मैं यहां पर आपको भी मिलाता हूँ यह कॉमुटेटर जो आप निसान से देख सकते हैं एक दो तीन अलग अलग सेब्मेंट में एक दम बिलकुल आप किलियर देख सकते हैं यहां पर अलग अलग सेब्मेंट में एक कॉमुटेटर बना हुआ है उपर से भी आप देख सकते हैं अलग अलग कॉपर की पती और ब बैंडिंग इस से एक दूसरे से जूड़ी हुई है तो इस तरह कॉम्टेटर का स्पार्किंग को कम करने के लिए इस पर कार्बन बुरूस जो हमने अभी दिकायत आपको इसमें देख सकते हैं इसकी कार्बन बुरूस है यह एक कार्बन बुरूस आके इस पर टच होता है आगर चेशमें साथ में जिसकी ऑमेंट होती है तो लेसे सी कोज़़े हैं औरी डी सी में अगर मोटर हो सकती है तो बाहर से जो नियु आपको बार्बन बूस्त तक आएगी देख सकते हैं इसमें वायर दी हुई है इस वायर के द्वारा प्लस एक देख सकते हैं एक माइनस और एक प्लस दोनों वायर के द्वारा यहां तक करेंट आएगी और करेंट आने के बाद एक कंप्टेटर तक जाएगा लेकिन कंप्टेटर से ऐसा एक प्लस we porta के द्थिशन संह्टार के डिलव सकते हैं अगर यह Meyer वैंडिंग एक है तोसी में काम करते हैं लेकिन जेनरली देख सकते हैं यह इंदिशन है सने अधिक कमपेटर के साथ इसकी की टर्ण मोंटी मोंटी होती सकते हैं आप एक देख सकते हैं कि इतनी मोटी है इसकी वैंडिंग की अगर एसी रहता तो यह बहुत बारिक होता है क्योंकि यह मोटर बहुत अस्माल है केवल पचास पचास या साट वाट की मोटर है उससे भी कम कर सकते हैं 20 वाट की मोटर है तो 20 वाट की सीलिंग फैन DC है तो इसमें आप बिल्कुल ईजी से कमुटेटर के फंक्शन को समझ सकते हैं एक बार मैं आपको और फिर से जूम करके दिखा देता हूं इसका सेग्मेंट तो आप देख सकते हैं अगर आपको कहीं कोई प्रोब्लम हो तो इसी से DC और SC मोटर की पचान होती है कमुटेटर से तो उमीद है कि यह कभी अगर आप कर दो